प्रभु यीशु के मधुर नाम में नमस्कार दोस्तों। हम सब कितनी ही खुशी और कितनी ही गर्व के साथ सबको परिचय देते हैं कि हम मसीही हैं, या दूसरे शब्दों में प्रभु यीशु मसीह के अनुयायी हैं। लेकिन हम में से किसी ने प्रभु यीशु को देखा नहीं है। हम प्रभु के बारे में परमेश्वर के वचन से पढ़ते हैं या परमेश्वर के वचन से हमने जाना है। सवाल यह है कि जिस परमेश्वर के वचन से हमने प्रभु यीशु को जाना है, उस परमेश्वर के वचन को हम जानते हैं क्या? परमेश्वर का वचन एक अति विशाल ग्रंथ है और हम खुद लगभग सभी लोग जानते हैं कि इस अति विशाल ग्रंथ के काफ़ी सारे पोर्शन जो है वो प्रभु यीशु के समय के पहले लिखे गए थे और कुछ जो है प्रभु के समय के बाद लिखे गए थे। लेकिन हम सबके मन में ये प्रश्न अक्सर आता है, कब लिखा गया, किसने लिखा, लेखक कौन था, और जब लिखा गया तो उसके बाद जो है इसको आगे वाली पीढ़ियों के लिए जो है किसने सुरक्षित रखा, किसने उन तक पहुंचाया, छपाई की कला तो उस समय नहीं थी, तो फिर लोगों ने क्या किया इत्यादि। इन सब विषयों का अध्याय अध्ययन हम लोग जिस विषय में करते हैं उसका नाम है बाइबल परिचय। तो बाइबल परिचय के नाम से प्रभु ने मदद की तो मैं लगभग, मेरा अनुमान है कि मैं कम से कम तीस एक क्लासेस लूँगा जिसमें कंप्लीट बाइबल के बारे में आपको जानकारी दूंगा। सबसे पहले आज एक सामान्य परिचय या जिसे अपन कहते हैं ना जनरल इंट्रोडक्शन आपको देना चाहता हूं। आप जानते हैं कि ये एक अति विशालकाय पुस्तक है। इसमें काफ़ी सारे नाम हम देखते हैं, जैसे व्यक्तियों के नाम दानियल, यशायाह, मत्ती, मरकुस। लेकिन हम उसके अलावा लोगों के नाम देखते हैं, जैसे रोमियो, जो कि रोमी लोगों को लिखा गया था। ऐसे व्यक्तियों के नाम भी हम देखते हैं जिनके लिए लिखा गया था, जैसे कि फिलेमोन। लेकिन हम उत्पत्ति नामक पुस्तक भी देखते हैं जहां पर जो है वर्णन है और नाम से ही हमको पता चलता है कि उत्पत्ति आदि का विवरण होगा। निर्गमन नाम देखते हैं जिसका मतलब है कि लोग कहीं से कूच कर गए और वाकई में वो लोगों की यात्रा का विवरण है। भजन नाम देखते हैं जिसका मतलब है कि हो ना हो उसमें आजकल जैसे अपन भजन गाते हैं उस तरह के भजन हो। नीति वचन नाम देखते हैं जिसका मतलब है कि जरूर जो है सूक्ति सार या उसमें नीति संबंधी वचन कहे गए होंगे। सच है, बाइबल में इन सब चीज़ों का मिश्रण हम देखते हैं। और ये जो अति विशाल ग्रंथ है ये इसमें सिर्फ एक प्रकार का नहीं, अनेक प्रकार के या अनेक प्रकार की रचनाएँ हम देखते हैं। और मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारा ये जो अध्ययन है ये आप सबको परमेश्वर के वचन के बारे में और अधिक विस्तार से समझने में मदद करेगा। सबसे पहले तो हमको ये बात समझ लेनी चाहिए कि बाइबल जो है, ये जो विशाल ग्रंथ है, ये दो भागों में बटा हुआ है। पूर्वार्ध पुराना नियम कहलाता है, उत्तरार्ध नया नियम कहलाता है। ये नाम जो है जिन लोगों ने रचना की थी उस काल में ये नाम प्रचलित हो गए थे और आज भी ये नाम प्रचलित हैं। पूर्वार्ध और उत्तरार्ध कहें या पुरा पुराना नियम या नया नियम कहें, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन हाँ, पुराना नियम जो है या पुरानी वाचा और नई वाचा, उसमें अर्थ ज़्यादा निहित है। और अर्थ क्यों ज़्यादा निहित है, ये हमारा अध्ययन जैसे जैसे प्रोग्रेस करेगा वैसे वैसे आपको स्पष्ट हो जाएगा। कुल मिलाकर बाइबल में छियासठ पुस्तकें हैं, मतलब अलग-अलग समय पर लिखे गए छोटे बड़े छियासठ पुस्तक है, जिनको छियासठ लोगों ने नहीं बल्कि लगभग 40 लेखकों ने लिखा है। कुछ लेखकों ने सिर्फ एक पुस्तक लिखी है तो कुछ लेखकों ने एक से ज्यादा पुस्तकें लिखी है। उदाहरण के लिए प्रभु यीशु के परम भक्त और अनुयायी पौलुस, उन्होंने सबसे ज्यादा पुस्तकें बाइबल में लिखी हैं। मूसा, जो कि यहूदियों के एक महान नायक या लीडर थे, उन्होंने कम से कम छह पुस्तकें लिखी हैं और उसके अलावा काफी सारे भजन लिखे हैं। तो इस तरह से कुल 40 लेखक हैं, जिसमें से कुछ ने एक पुस्तक लिखी, कुछ ने अनेक पुस्तकें लिखी। ये लेखक लोग एक दूसरे को नहीं जानते थे, इनमें से कई लोग एक दूसरे को नहीं जानते थे, क्योंकि ये छियासठ पुस्तकें जो है एक ही काल में नहीं लिखी गई थी, बल्कि मूसा ने जो पहली पुस्तक लिखी या बाइबल की जो पहली पुस्तक है उत्पत्ति, वहां से लेकर बाइबल की जो आखिरी पुस्तक है जिसको हम यूहन्ना का प्रकाशित वाक्य कहते हैं, इन दोनों के बीच में लगभग 1500 साल का अंतर है। जी हाँ, 1500 साल का गैप है। स्वाभाविक है कि कोई भी आदमी 1500 साल नहीं जीता है, इसलिए इसका जो पहला लेखक है उसने कभी सबसे आखिरी पुस्तक के लेखक को नहीं देखा है।
तो ये 40 लेखक जो है एक दूसरे से, इनमें से ज़्यादातर लोग एक दूसरे से कभी मिले नहीं हैं, एक दूसरे से परिचित नहीं हुए हैं। इतना ही नहीं, एक समय नहीं रहे हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है कि ये सब लोग एक ही देश या प्रदेश में नहीं थे, ये लोग अलग-अलग जगह पे थे जब इन्होंने ये पुस्तकें लिखी। और एक भाषा में जो है इन पुस्तकों की रचना नहीं हुई है। पुराने नियम की रचना इब्रानी भाषा में हुई है। एक छोटा सा पोर्शन है, दो छोटे से पोर्शन है पुराने नियम में जो कि अरामी भाषा में लिखा गया, अरामिक या अरामी भाषा में लिखा गया है। नया नियम जो है पूरा का पूरा यूनानी भाषा में लिखा गया है। तो इस तरह से बाइबल में हम देखते हैं कि ये जो छियासठ पुस्तकें हैं, इनकी रचना तीन अलग-अलग भाषाओं में हुई है, जिनमें मुख्यतया इब्रानी भाषा और यूनानी भाषा है। ये जो छियासठ पुस्तकें जब लिखी गई, मतलब ये डेढ़ हजार सालों के दौरान, उस समय इस तरह से किताबें नहीं होती थीं। किताबों का छापना जो है मुश्किल से पाँच साढ़े पाँच सौ साल पहले चालू हुआ है। पेपर का जो आविष्कार हुआ है वो, वो भी जो है इतना पुराना नहीं है। मतलब यदि बाइबल की रचना जो मैंने आपको बताया कि प्रभु यीशु के समय से लगभग 1400 साल पहले पहली पुस्तक लिखी गई थी, तो उसका मतलब है कि आज से 3400 साल पहले पहली पुस्तक लिखी गई थी। तब ना तो पेपर था, ना पेपर से मिलता जुलता कुछ था। तो इस कारण पुस्तक के रूप में जो है उनको जिल्द चढ़ा के नहीं रखा जाता था, बल्कि उस समय वो लोग क्या करते थे कि लिखने का मटेरियल जो है उसका एक बहुत लंबा जो है स्ट्रिप हुआ करता था, जैसे टाट पट्टी होती है, और जैसे टाट पट्टी को अपन जो है गोल लपेट कर रखते हैं, उस तरह से इस लंबे से ये जो स्ट्रिप है इसको वो लोग गोल करके रखते थे। आप पूछेंगे कि ये लंबा स्ट्रिप जो है ये किस चीज़ का बनता था? पहले तो ये चमड़े का बनता था। उस इलाके में जहां ये लिखा गया था वहां पर जानवरों का पालन पोषण बहुत आम बात थी, और जहां भी जानवर होते हैं वहां हम जानते हैं कि चमड़ा होता है, इसीलिए तो अपन जूते चप्पल जो है चमड़े के बनाते हैं। इससे भी ज़्यादा चमड़े का प्रचलन, प्रचलन उस समाज में था, इससे ज़्यादा जानवर वहाँ पालते थे। तो जानवर के मरने के बाद वो लोग उस चमड़े को लेके साफ सफाई करके उसको पीट पीट के पतला करके उसको पॉलिश करके और फिर काट के एक के बाद एक जोड़ के उसका जो है एक लंबा सा स्ट्रिप बना लेते थे और उसमें शुरू से आखिर तक जो है वो एक एक कॉलम के रूप में लिखते चले जाते थे और लिखने के बाद जब वो सूख जाए तो उसको लपेट कर रख देते थे। कभी-कभी एक साइड में लिखते थे, कभी-कभी दो साइड में लिखते थे। अपने को दोनों ही प्रकार के पुराने ज़माने के ये चमड़े के पीसेस मिले हैं जिनको अपन चर्म लिखित बोलते हैं, क्योंकि वो चमड़े के ऊपर लिखा गया है। तो सबसे पहले तो चमड़े पे लिखा गया था। उसके बाद लगभग प्रभु यीशु का समय आते आते एक चीज और जो है प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होने लगा था। उस जमाने में एक विशेष प्रकार का पौधा होता था जिसको पेपिरस बोलते हैं। आज भी इजिप्ट या मिस्र वगैरह के इलाके में पेपिरस होता है। पेपिरस के पत्ते बहुत लंबे होते थे। वो लोग क्या करते थे कि पेपिरस के पत्तों को काट के उनको एक दूसरे के ऊपर आड़ा तिरछा आड़ा तिरछा रख देते थे, जिस तरह से ताना बाना बुनकर कपड़ा बनता है, एग्जैक्टली इसी तरह से आड़ा तिरछा रख के, और उसके बाद जो है उसको उसके ऊपर लकड़ी की पटिया रख के उसको कूटते थे। तो कूटने से ये जो आड़ा तिरछा या आड़े तिरछे रखे हुए पत्ते हैं वो एक दूसरे में फ्यूज हो जाते थे। फिर इसको धूप में सुखाने के बाद इसके ऊपर पॉलिश कर देते थे। चूंकि ये पेपिरस नाम के पत्ते से बनाया गया था पहली बार, और चूंकि ये चमड़े से पतला होता था, तो उसी की देखा देखी भविष्य में पेपर बनाया गया और ये जो पेपर नाम है वहीं से आया है। तो पेपिरस जो है प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होने लगा। तो पेपिरस चूंकि चमड़े से सस्ता पड़ता था, इस कारण लोगों ने लिखना और अधिक चालू कर दिया। तो इस तरह से पहले चमड़े पे लिखते थे, फिर पेपिरस पर लिखते थे, और बाद में जब हाथ के बनाए हुए पेपर का आविष्कार हुआ तो लोग जो है पेपर पर लिखने लगे। जब पेपर पर लिखने लगे तो उनको समझ में आया कि पेपर मजबूत चीज है, इसलिए उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर उसके ऊपर लिख के उसको ये बाइंड किया जा सकता है। इस तरह से जिल्द चढ़ाकर वो लोग पेपर की किताब बनाने लगे। पहली बार इस तरह से किताबों का आविष्कार हुआ था लगभग 2000 साल पहले। उसके पहले बाइबल जो है वो चर्म लिखित और पेपिरस पर होता था, जिसके गोल मैन्युस्क्रिप्ट जो है हजारों संख्या में जो है उपलब्ध हैं, जिसको आ, ये पुरातत्व में जो लोग रिसर्च करते हैं उन लोगों ने ढूंढ निकाला है।
सो कुल मिला के कहा जाए तो ये जो महान ग्रंथ है, इसके छियासठ पुस्तकों को 40 अलग अलग लेखों ने, लेखकों ने डेढ़ हज़ार साल की अवधि में लिखा। पहले लेखक ने 1400 ईस्वी में पहली पुस्तक की रचना की। आखिरी पुस्तक की रचना प्रभु यीशु के एक शिष्य ने लगभग एडी सत्तर के आसपास की। तो ये डेढ़ हज़ार साल हुए। इन डेढ़ हज़ार सालों में शुरू के डेढ़ हज़ार साल, शुरू के लगभग चौदह सौ साल सब कुछ चमड़े के ऊपर लिखा जाता था। चमड़ा प्रचुर मात्रा में उपलब्ध था। उसके बाद जब नया नियम का काल आया, तब तक पेपिरस पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होने लगा। तो उस कारण लोग क्या करते थे कि जिस किताब को सुरक्षित रखना है या जिस कॉपी को सुरक्षित रखना है, उसको चमड़े पे लिखते थे। जैसे आजकल अपन लोग जो है रेफरेंस के लिए जो ग्रंथ होता है, उसको बहुत हार्ड बाइंडिंग करके उसको सुरक्षित रखते हैं। लेकिन लोगों के बीच में प्रचार के लिए जो पुस्तक जिसका उपयोग किया जाता है, उसको पेपर की जिल्द दे देते हैं तो ये सस्ता पड़ जाता है, ये महँगा पड़ता है, महँगा वाला सुरक्षित रहता है, सस्ता वाला उतना सुरक्षित नहीं होता है, लेकिन सस्ता होने के कारण जन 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 के बीच में व्यापक हो जाता है। तो नया नियम का जो समय आया तब तक ये दो प्रकार से वो लोग जो है ग्रंथों की रचना या ग्रंथों की कॉपी करने लगे और प्रभु के दया से चमड़े के भी बहुत सारे कॉपीज जो है बचकर बचे हैं जिसको वैज्ञानिकों ने ढूंढ निकाला है। पेपिरस भी बहुत सारे कॉपी जो है बच गए हैं जिसको वैज्ञानिकों ने ढूंढ निकाला है। इस तरह से बाइबल की रचना हुई। अच्छा, रचना होने के बाद जब पेपर का आविष्कार हो गया तो पेपर को लोगों ने बाइंड करना शुरू किया। इस बीच जो लोग लेदर का या चमड़े का उपयोग करते थे, उन लोगों ने चमड़े की बहुत ही पतली शीट्स बनाने का तरीका ढूंढ निकाला। तो जो किताबें जिनको सुरक्षित रखना है या जिनको हम रेफरेंस ग्रंथ बोलते हैं, उस तरह के ग्रंथों को चमड़े के पतले शीट्स पर लिख के जो है एक तरफ से सिलाई करके जिल्द बाँध देते थे, पुस्तक के रूप में उसे सुरक्षित रखते थे और जनसाधारण के बीच में यूज करने के लिए या तो रोल करके या किताब के ही रूप में पेपरस के ऊपर लिखते थे। बाद में जब चीन में उन लोगों ने पेपर का आविष्कार किया। धीरे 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 चीनियों ने पेपर को सारी दुनिया में बेचना शुरू किया। बेचना शुरू किया तो लोगों ने भी जो है पता लगाया कि किस तरह से ये पेपर बनाते हैं। उसको उन लोगों ने बहुत गुप्त रखा था, लेकिन इसके बावजूद लोगों ने किसी न किसी तरह से जो है उसका भेद ले ही लिया कि ये लोग पेपर कैसे बनाते हैं। सारी दुनिया में हाथ से पेपर बनने लगा। तो उस उस पीढ़ी से लेकर फिर बाइबल को लोग पेपर पर कॉपी करने लगे, क्योंकि पेपर काफ़ी सस्ता पड़ता था। लेकिन ये सारा काम बहुत ही श्रम भरा हुआ था, इसलिए कि पेपर पर भी उन्हें हाथ से लिखना पड़ता था। मैं और आप आज बॉल पेन यूज़ करते हैं। बॉल पेन तब नहीं था। बॉल पेन आज से 40 साल पहले भी नहीं था, मेरे बचपन में नहीं था। और पहली बार जब मार्केट में आया तो स्कूल में ले जाते थे तो मास्टर डांट लगाते थे। चेक यदि आप बॉल पेन से लिखते थे तो बैंक उसको जो है निरस्त कर देता था। लेटर यदि आप बॉल पेन से लिखें तो पोस्ट ऑफिस वाले उस पर जुर्माना लगा देते थे। और परीक्षा से पहले विद्यार्थियों को सूचना दे दी, बाकायदा सूचना दे दी जाती थी, बॉल पेन से एग्जाम लिखा जाएगा तो एग्जाम निरस्त हो जाएगा। बॉल पेन नहीं था। उसके पहले था फाउंटेन पेन, जिसमें स्याही भर के लिखा जाता है। फाउंटेन पेन का आविष्कार भी जो है कोई ज़्यादा पुराना नहीं है। उसके पहले तक स्याही सामने रखते थे लोग, या तो एक पंख उसमें डुबाते थे या लकड़ी से या सरकंडे का जो है पेन बनाते थे, उसको शार्प नोक बना के उसमें डुबा के लिखते थे। तो पेपर के आविष्कार के बाद भी प्रेस का आविष्कार नहीं हुआ था, छापे खाने का आविष्कार नहीं हुआ था, इसलिए लोग हाथ से बड़ी मेहनत से बिना आधुनिक पेन के इस स्याही में डुबा डुबा कर लिखते थे, जिसमें गलती होने की बहुत संभावना थी, जो बहुत श्रम साध्य काम था, और लिखते में जो है पेपरस के ऊपर स्याही गिर जाने की संभावना थी, और वो गिरते ही जो है वो बिल्कुल स्याही सोख जो पेपर होता है उसके समान स्याही को अब्जॉर्ब कर लेता था। इतने श्रम साध्य कार्य के होते हुए भी मसीही विश्वासी लोग इतने समर्पित थे कि उन्होंने दस हजारों में बाइबल की कॉपियां बनाई, अपने लिए बनाई, अपने लोगों के लिए बनाई, सारी दुनिया में भेजने के लिए बनाई। इस तरह से बाइबल जो है, हस्तलिखित बाइबल की प्रतियां सारी दुनिया में फैल गई। 1500 के आसपास जब गुटेनबर्ग ने छापे खाने का आविष्कार किया तो पहली बार मसीही लोगों ने सांस ली कि अब परमेश्वर का वचन आराम से छाप सकेंगे, बहुतायत से छाप सकेंगे और छापे खाने में छापने के कारण जो है श्रम कम हो जाएगा, कीमत कम हो जाएगी और जन जन तक परमेश्वर का वचन पहुँच सकेगा। इवन गुटनबर्ग जिसने छापे खाने का आविष्कार किया था, उसने जो सबसे पहली पुस्तक छापी वो बाइबल है और उसको आज भी गुटनबर्ग बाइबल कहा जाता है। आज जब मैं आपसे ये बात बोल रहा हूँ तब तो टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ गई है, पेपर बहुत सस्ता हो गया है, फैक्ट्रियों में प्रोड्यूस हो रहा है, एक से एक पतले पेपर जो है छापने लगे हैं, जिसके कारण बाइबल जो है इसको हम हाथ में लेके जा सकते हैं। मुझे याद है मेरे मेरे दादाजी के परदादा के ज़माने में बाइबल जो है वो ग्रंथ इतना भारी हुआ करता था कि वो लोग यूँ कंधे पर रख के चर्च ले जाते थे। लेकिन अब बाइबल पतले पेपर पर, मजबूत पेपर छपने लगा है। इतना ही नहीं, अब तो कंप्यूटर पर बाइबल उपलब्ध है। कंप्यूटर छोड़िए, इवन मोबाइल के ऊपर जो है बाइबल उपलब्ध है। बाइबल ने एक बहुत लंबा लंबा रास्ता, साढ़े तीन हजार साल पहले जो पहला ग्रंथ लिखा गया था वहाँ से लेकर आज तक एक बहुत लंबा, बहुत ही लंबा रास्ता पास किया है। लेकिन इस लंबे रास्ते को पास करने के दौरान इस महान ग्रंथ ने करोड़ों करोड़ों लोगों को एक नवजीवन दिया है, नई आशा दी है, मुझे दी है, आपको दी है। और इसी कारण तो हम ये बाइबल परिचय देख रहे हैं। आने वाले दिनों में प्रभु ने मदद की तो बाइबल की जो छियासठ पुस्तकें हैं उनमें से एक एक पुस्तक को लेकर किसने लिखा, कब लिखा, क्यों लिखा, विषय वस्तु क्या है और उसके द्वारा हमको क्या आत्मिक पाठ मिलता है, हम इन सब बातों को देखेंगे। प्रभु आपकी मदद करे।